फाल्गुनी पाठक के गाने Maine Payal Hai Chhankai का रीमेक बनाकर नेहा कक्कड़ ने हंगामा मचा दिया है। म्यूजिक इंडस्ट्री के दिग्गजों से लेकर आम लोग तक नेहा के इस रीमिक्स गाने को निहायती घटिया बता रहे हैं। फाल्गुनी और नेहा के बीच इस गाने को लेकर लड़ाई ठन चुकी है, लेकिन अब इस गाने को लेकर एक ऐसी बात पता चली है कि सुनकर लोगों के होश उड़ गए हैं। साल 1999 में रिलीज हुए फाल्गुनी पाठक के इस गाने में दो मासूम एक्टर नजर आए थे। फाल्गुनी ने जितनी खूबसूरती से ये गाना गाया, उतनी ही मासूमियत से गाने में इस लड़के और लड़की ने एक्ट किया था। गाने में दिखाया गया था कि दोनों एक दूसरे से किस तरह से प्यार करते हैं, लेकिन अब 23 साल बाद ये दोनों एक्टर किस हाल में हैं, इस बारे में इतनी चौंकाने वाली बात सामने आई है जिसके बारे में आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। इस गाने में नजर आने वाले एक्टर का नाम विवान भटेना है। विवान उस वक्त तो एक स्ट्रगलर थे, लेकिन आज के समय में वो Bollywood एक्टर और मॉडल हैं। वो सूर्यवंशी, हेट स्टोरी, चक दे इंडिया और रामलीला जैसी बड़ी फिल्मों में नजर आ चुके हैं। विवान लगातार तरक्की की सीढ़ियां चढ़ रहे हैं। वहीं फाल्गुनी के गाने में दिखी ये मासूम लड़की निखिला पलत है और निखिला विवान की पत्नी है। गाने में दिखाए गए विवान और निखिला की लव स्टोरी बिल्कुल फेरी टेल जैसी है। एक तरफ विवान एक्टर बन गए तो दूसरी तरफ निखिला ने बिजनेस की दुनिया में कदम रख दिया। Nikhila Catalyst reputation management company की सीईओ हैं और वो इस फील्ड में खूब शोहरत और नाम कमा रही हैं। टेडेक्स जैसे बड़े मंच पर उनके हुनर को सलाम किया गया है। विवान और निखिला की शादी साल 2008 में हुई थी। 12 साल के शादीशुदा जीवन के बाद विवान और निखिला माता-पिता बने। 9 जून 2019 को दोनों की एक बेटी का जन्म हुआ। अब दोनों हंसी खुशी अपनी जिंदगी बिता रहे हैं, लेकिन किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि एक गाने में दिखी इनकी लव स्टोरी असली कहानी बन जाएगी। वेल, क्या ये बात आपको पता थी? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।